नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, चलिए दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा दृश्य दिखाने वाला हूँ, एक ऐसा खूबसूरत सा नज़ारा जिन्हें देख के आप काफ़ी प्रफुल्लित होंगे। कुदरत से बनाए गए एक ऐसा नायाब सा दृश्य, एक ऐसे नायाब से पौधे जिनके फूल देखने से हमें काफ़ी खुशी मिलती है, बहुत ही सुकून मिलेगी। इस तरह की बहुत सारे ऐसे वैरायटी है जो कि winter season में आपको छोटे-छोटे फ्लावरिंग वाले पौधे मिलते हैं, जिन्हें आप देखेंगे कि छोटे पौधे में भी आप, मतलब छोटे पॉट्स में भी आप अगर लगाते हो तो इनके फूल इतने सारे आते हैं और अलग-अलग के डिफरेंट वैरायटी, जिन्हें देख के दोस्तों यकीन मानिए इन फूलों से आपको प्यार सा हो जाएगा। और काफ़ी दिनों तक ये फ्लावरिंग करते हैं, विंटर से शुरू होंगे सो आपके समर सीजन तक, मतलब मार्च अप्रैल तक ये फ्लावरिंग करते हैं। पिटूनिया के वैसे दोस्तों कई सारी वैरायटी आपको मिल जाएगी गार्डनर पे या आपके लोकल नर्सरी में। आप इसे जुलाई अगस्त से भी आप लगा सकते हैं या फिर नवंबर तक भी आप इसे लगा सकते हैं। दोस्तों जब भी आप इस पौधे को लगाते हैं तो आप एक छोटे पौधे खरीद के लाएं। छोटे पौधे आपको आपके लोकल नर्सरी में मिल जाएंगे या फिर आपके लोकल मार्केट में जहाँ पे भी आ, फूल वाले पौधे आपको मिलते होंगे वहाँ से ये पिटूनिया की वैरायटी आपको मिल जाएगी। तो आप एक बार ज़रूर लगाएं और दोस्तों यकीन मानिए बहुत ही खूबसूरत सा ये फ्लावरिंग है। चाहे आप इसे आ, किसी भी पॉट्स में लगाएं या फिर हैंगिंग पॉट्स में। हैंगिंग पॉट्स में जब दोस्तों आप इसे लगाते हैं तो बहुत ही खूबसूरत सा एक इम्प्रेशन देती है, क्योंकि ये आ, तीन से चार इंच की लंबी बेल भी किसी किसी प्लांट की निकलती है। जब वो उसकी बेल लटकती है देन वहाँ की जो खूबसूरती है दोस्तों बहुत ही प्यारे, बहुत ही खूबसूरत एक दृश्य बनाती है। यह पेंजी की आप देख सकते हैं, इसके अलग-अलग पेटल आपको मिलेंगे बहुत सारे कलर में, जो कि बहुत ही लो मेंटेनेंस है। मतलब आप इसे बहुत ही आसानी से आप लगा सकते हैं। इसकी प्रोपोगेशन जो है बहुत ही सिंपल है दोस्तों। जब भी आप इसे लगाते हैं तो सिंपल सी आप अपने गार्डन की मिट्टी ले, एक हिस्से रेत ले ले और एक हिस्से गोबर की खाद, बस थोड़ी सी लाइट वेट आपको मिट्टी बनानी है और आप उस पर पौधे शिफ्ट कर दे दोस्तों। बहुत ही जल्दी लगभग ये एक से डेढ़ महीने के अंदर में इतने सारे फ्लावरिंग करेंगे कि बस कहिए ही मत। और फ्लावरिंग तो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलेंगे। ऐसे ऐसे फूल ये प्रोड्यूस करती है जिन्हें देख के आपके मन भी काफ़ी प्रफुल्लित होगी। ये आप देख सकते हैं कि मैंने कितने सारे आपको वैरायटी दिखाए हैं, इसके पेटल आप देख सकते हैं। यकीन मानिए दोस्तों जब आप इसे सामने से देखेंगे तो आपको यकीन नहीं होगी कि ये एक ओरिजिनल फ्लावर्स है, फ्लावर्स है। लेकिन दोस्तों आप ये आप देख सकते हो। और इसके साथ साथ इसकी जो पत्तियाँ की खूबसूरती है वो भी उसकी एक अलग खूबसूरती होती है। पेंजी में भी कई सारी वैरायटियाँ होती है, पिटूनिया में भी आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। मैक्सिमम पिटूनिया की चार वैरायटी होती है जिन्हें छोटे और बड़े-बड़े फूल लगते हैं। ज़्यादा फूल पाने के लिए इस तरह से जब फूल सूख जाते हैं तो आप उसे रिमूव कर दिया करें, जिससे वहाँ से फिर से नई ब्रांच निकलती है और इस तरह से आपके फ्लावरिंग काफ़ी लॉन्ग लॉन्ग टाइम तक करते रहेंगे। तो यकीनन दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आए होंगे, क्योंकि इस तरह से फ्लावरिंग जब हमारे गार्डन पे खिलती है तो हमें भी बहुत ही खुशी मिलती है। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही दोस्तों गुच्छे के सूरत में ही खिलती है, काफ़ी समय तक खिलती है। तो आ, कम मेंटेनेंस भी कम है, लो मेंटेनेंस है, आप इसे लगा सकते हैं। देन दोस्तों इसकी पार्ट वन वीडियो हमने पहले ही आपके साथ शेयर करा था कि आप इस तरह इसकी पॉटिंग मिक्स किस तरह से बना सकते हैं, कब इसे लगा सकते हैं, किस तरह की इन्वायरमेंट इसे पसंद है और कौन सा फर्टिलाइज़र हम समय से दे सकते हैं। तो काफ़ी डिटेल के साथ हमने पार्ट वन वीडियो में आपके साथ शेयर करा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चेक कर सकते हो, मैं पार्ट वन वीडियो की लिंक वहाँ मेंशन कर दूंगा। सो आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक करिएगा। चैनल पे अगर आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye and see you and take care.